इस वीडियो में हम जिस ड्रग का रिव्यू करने जा रहे हैं उसका नाम है Surlka. Surlka इसका ब्रांड नेम है और जेनेरिक नेम इसका है Sucralfate. ये वन ग्राम की डोज में आता है। इसका जो सिरप फॉर्म है ये सिक्सटी एम एल की सिरप में बोतल में आता है। अगर हम बात करें Sucralfate की तो Sucralfate हमारे साथ पेप्टिक अल्सर के लिए यूज़ होता है, यानी कि जो गैस्ट्रो और ड्यूडेनल म्यूकोजा है उनकी प्रोटेक्शन के लिए इस्तेमाल होता है। गैस्ट्रिक का मतलब है मैदा, यानी कि हमारे जो स्टमक लेयर है और साथ में हमारा स्मॉल इंटेस्टाइन का फर्स्ट पार्ट है, इन दोनों के जो म्यूकस लेयर है उनकी प्रोटेक्शन के लिए Sucralfate यूज़ होता है। इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन कुछ यूँ है कि ये पेप्सिन के साथ एक सा यकसा होकर एडहेयर होकर एक कम्प्लेक्स बनाते हैं, जिससे वो ड्यूडेनल म्यूकोजा और गैस्ट्रिक म्यूकोजा को प्रोटेक्ट करते हैं। अच्छा, Sucralfate को हम किस कंडीशन में यूज़ कर सकते हैं? तो ये benign gastric and duodenal ulcers में यूज़ होते हैं। जैसे कि मैंने आपको बता दिया कि ये स्टमक और स्मॉल इंटेस्टाइन की लेयर्स को प्रोटेक्ट करते हैं, तो उसमें जब अल्सरेशन हो जाती है तो उसकी प्रोटेक्शन के लिए हम Sucralfate यूज़ करते हैं। साथ में जब क्रोनिक गैस्ट्राइटिस हो जाती है, जब स्टमक की इन्फ्लेमेशन बहुत ज़्यादा हो जाती है तो उसमें भी Sucralfate यूज़ होता है, या ड्यूडेनल अल्सर हो जाता है, या रिफ्लेक्स एसोफेजाइटिस होता है। रिफ्लेक्स एसोफेजाइटिस ये है कि हमारे स्टमक के जो एसिड्स हैं वो एसोफेगस में वापस आते हैं, क्योंकि वहाँ पर जो स्फिंक्टर होते हैं वो सही तरीके से क्लोज नहीं होते हैं, तो इसी वजह से रिफ्लेक्स एसोफेजाइटिस काज होता है, तो उसके लिए भी हम Sucralfate को यूज़ करते हैं। अगर हम contraindication की बात कर लें तो जिस बंदों को Sucralfate से एलर्जी होती है तो उनको ये मेडिसिन या इनको उनको ये सिरप नहीं दी जाती। अगर Side Effects की हम बात कर लें तो इसमें कुछ खास Side Effects नहीं आती, यानी कि वो काबिल बर्दाश्त Side Effects होती है, लेकिन सवियर Side Effects की जो आती है तो वो कंस्टिपेशन की हालत में आती है। अच्छा, इसमें एक अहम बात मैं आपको बताने लगा हूँ कि Sucralfate देते वक्त आपको Sucralfate देने से 30 मिनट पहले और 30 मिनट बाद आपने कोई एंटी एसिड मेडिकेशन इस्तेमाल नहीं करनी, सही है ना। जिसके पीपीआईज हो गए या वगैरह जितने भी मेडिकेशन है वो आपने यूज़ नहीं करनी, क्योंकि मैंने आपको जैसे कि मैकेनिज्म ऑफ एक्शन बता दिया कि ये पेप्सिन के साथ एडहेयर होकर एक कम्प्लेक्स बनाता है, तो फिर वो कम्प्लेक्स नहीं बन सकेगा, जिसकी वजह से आपके Sucralfate की जो एक्शन है वो आपको सही एक्शन मिलने को नहीं मिलेगा। साथ में जिस पेशेंट्स में किडनी डिस्फंक्शन होता है या पीडियाट्रिक्स पेशेंट्स जो होती है, जो बच्चे होते हैं, उनको भी ये मेडिसिन नहीं दी जाती। अगर इस मेडिसिन के हवाले से आपका कोई भी uestion हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। साथ ही आप चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। शुक्रिया।